Hi guys, welcome to my channel. खूबसूरत बाल हर लड़की का ही सपना होता है और खूबसूरत बाल जो है ये हमारी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि बालों का जो झड़ना है उसको 100% किस तरीके से रोका जाए और बालों को जो है नेचुरल तरीके से किस तरीके से जो है चमकदार बनाया जाए और हेल्दी बनाया जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक एम्प्टी बाउल ले लिया है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी आंवला पाउडर। जी हाँ, आंवला पाउडर। आंवला पाउडर के बहुत सारे फ़ायदे हैं हमारे हेयर के लिए। Amla is a great for your hair. Amla ना सिर्फ आपके बालों का हेयर फॉल रोकता है बल्कि बालों को जो है मजबूत बनाता है जड़ों से ही, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है आपके डैंड्रफ को ख़त्म करता है और हेयर फॉल को जो है पूरी तरह से ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो यहाँ पे जो है मैंने एक से दो चम्मच आंवला पाउडर ले लिया है। मैंने मीडियम हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग बनाया है। अगर आपके लॉन्ग हेयर है तो आप उस अकॉर्डिंग को बना सकते हैं। अच्छा जी, मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ और यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है तो आप जो है आंवला का इस्तेमाल खाने में भी उसका इस्तेमाल करें, आंवला जूस का इस्तेमाल करें, क्योंकि हम जितना ऊपर से अपने हेल्थ पे और स्किन पे और हेयर पे ध्यान देते हैं, हमको अंदर से भी ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी अनियन जूस। छोटा सा जो प्याज मैंने ले लिया है उसको जो है उसका जूस निकाल लिया है। अनियन जूस जो है उसमें हाई अमाउंट सल्फर होता है जो आपके बालों को जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मोटा बनाने में हेल्प करता है, हेयर फॉल को पूरी तरह ख़त्म करता है और हेयर ग्रोथ को जो है प्रमोट करता है। Onion juice also help promote collagen protection और ये आपके बालों को जो है जड़ों से ही बहुत ज़्यादा मजबूत और हेल्दी बनाता है। फ्रेंड्स, अनियन जूस हमारे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये हमारे हेयर को जड़ों से ही मजबूत, हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी कर्ड यानी दही। दही में प्रोटीन होता है और ये हमारे बालों को जो है जड़ों से ही मजबूत बनाता है और हमारे हेयर को हेल्दी बनाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है ये हाइड्रेट रखता है आपके स्कैल्प को, और अगर आपको फ्रिजीनेस की प्रॉब्लम है तो वो भी इस जो हेयर मास्क से ख़त्म हो जाएगी और आपके बालों में एक अलग सा ही शाइन ऐड करता है और आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है और एक नेचुरल कंडीशनर की तरह भी जो है कर्ड आपके हेयर पे काम करता है। एक बात मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि दही का इस्तेमाल अपने रोज़ के खाने में ज़रूर इस्तेमाल करें। दोपहर के खाने में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ऊपर से हम जितना ध्यान देते हैं, हमको मुझे ऐसा लगता है कि अंदर से भी आपके डाइट में जो है दही को ज़रूर इस्तेमाल करें।
उसके बाद ये सारी चीज़ों को जो है हमको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और लगाने का तरीका भी बहुत ज़्यादा आसान है। 25 से 30 मिनट के लिए अच्छी तरीके से जो अपने हेयर पे लगाना है, स्कैल्प पे लगाना है, स्प्लिट एड्स पे लगाना है और अच्छी तरीके से जो है हेयर मास्क की तरह इसको अप्लाई करना है। 25 से 30 मिनट के बाद जो है अपने हेयर को वॉश करना है किसी भी माइल्ड शैम्पू की मदद से। आप फर्स्ट वॉश से ही देखोगे कि बहुत अच्छा खासा फ़र्क आपको दिखाई देने लगा है। और कंडीशनर का आपको इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि ये नेचुरल कंडीशनर की तरह भी आपके हेयर पे काम करेगा। अच्छा जी, अच्छे रिजल्ट पाने के लिए वीक में इसका इस्तेमाल दो बार ज़रूर करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, जो दही है, विटामिन सी है, आंवला है, इन सबको अपने डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। इससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल है तो इसको जो है अपनी डाइट में ज़रूर इस्तेमाल करें ये सारी चीज़ों को। आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो, आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.